जुड़ गए सभी, जय हिंद। आज यार फिर हम दूसरी क्लास लेकर आए हैं अपनी हिंदी की, और हिंदी में हमारा जो आज का टॉपिक होगा पूर्व मध्यकाल होगा, क्योंकि हमने लास्ट वाली क्लास में जो है जो क्लासें जो पढ़ा था हमने, तो उसमें जितना भी दे रखा था कि हिंदी साहित्य का नामकरण किसने किया, विभाजन किसने किया, आदिकाल के बारे में सारा कुछ जितना भी था वो हमने पढ़ लिया था। ठीक है, तो आज का जो हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं पूर्व मध्य काल। ठीक है, पूर्व मध्यकाल का अगर आपसे पूछा जाए समय कब से कब, कब तक है, तो पूर्व मध्यकाल का जो समय है अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप बता सकते हैं कि पूर्व मध्यकाल का समय है तेरह सौ पचास ईस्वी से सोलह सौ पचास ईस्वी तक का जो समय है उसको पूर्व मध्यकाल कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसको? उसको पूर्व मध्यकाल कहा जाता है। क्लियर है? अब पूर्व मध्यकाल को ही क्या कहा जाता है? पूर्व मध्यकाल को ही कहा जाता है भक्ति काल। क्या कहा जाता है इसको? भक्ति काल कहा जाता है। ये वाली बात ध्यान रखेंगे। क्या कहा जाएगा? भक्ति काल। इसको आप ऐसे वे में कर सकते हैं कि जैसे ये भक्ति काल है तो भक्ति काल को दो रूपों में बांट सकते हैं। एक सगुण भक्ति काल, ठीक है, कौन सा? सगुण भक्ति काल, और दूसरा है निर्गुण भक्ति काल। ठीक है, कौन सा? निर्गुण, निर्गुण भक्ति काल। ठीक है, एक है सगुण भक्ति काल और एक है निर्गुण भक्ति काल। सगुण भक्ति काल की अगर बात करेंगे तो सगुण भक्ति काल आपका ये दो तरह इसको हम बांट सकते हैं सगुण भक्ति काल को भी। एक है राम की भक्ति वाले, राम भक्ति शाखा के, ठीक है, राम भक्ति शाखा के हैं, और एक हो जाएंगे आपके कृष्ण भक्ति शाखा के। ठीक है, किसके? कृष्ण भक्ति शाखा के। तो जो सगुण भक्ति का मतलब है वो एक ऐसी भक्ति करते हैं जिनका रूप था किसी भगवान का, वो रूप को मानकर पूजा करते हैं। तो वो दो फेज में बट गए। एक का नाम क्या हो गया, एक का, एक तो हो गए राम को मानने वाले, तो वो हो गए राम भक्ति शाखा के। एक हो गए कृष्ण को मानने वाले, वो हो गए कृष्ण भक्ति शाखा के। ठीक है, ऐसे ही निर्गुण जो भक्ति काल है, निर्गुण भक्ति काल की जो शाखा है इसके भी दो फेज हैं। ठीक है, एक तो है संत काव्य धारा के। ठीक है, कौन सी काव्य धारा के? एक तो है संत जो काव्य धारा है, संत काव्य धारा के हैं। ठीक, संत काव्य धारा के हैं, जिनको कहा जाता है क्या? जिनको कहा जाता है ज्ञानाश्रयी।
ठीक है, क्या कहा जाता है जिनको, जिनको कहा जाता है ज्ञानाश्रयी। और एक हैं आपके जिसको कहा जाएगा क्या, सूफी काव्यधारा। ठीक है, क्या कहा जाएगा, सूफी काव्यधारा। और सूफी काव्यधारा वाले जो हैं, सूफी काव्यधारा की अगर बात करेंगे तो ये है आपके क्या, ये हैं आपके प्रेमा, प्रेमाश्रयी। ठीक है, कौन है, प्रेमाश्रयी। तो इस तरीके से हमने भक्ति काल को कितने फेज में बांट रखा था, दो का, दो फेज में, सगुण निर्गुण। सगुण दो फेज में है, राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा। निर्गुण में कौन है, संत काव्यधारा जिनको ज्ञानाश्रयी, और दूसरे हैं सूफी काव्यधारा के जिनको कहा जाता है प्रेमाश्रयी। इतना क्लियर हो रहा है, ठीक है। अब हम जो डिस्कस करेंगे वो करेंगे राम भक्ति शाखा से पढ़ना शुरू करेंगे। राम भक्ति शाखा में एक्चुअल में क्या है कि यहाँ पर एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है तुलसीदास। ठीक है, क्या नाम है, तुलसीदास। और तुलसीदास से क्या क्वेश्चन बन सकता है, तुलसीदास से ये क्वेश्चन बन सकता है कि तुलसीदास कौन सी, आ, कौन से काल के कवि हैं, तो भक्ति काल के कवि हैं। तुलसीदास से और क्वेश्चन ये बन सकता है कि तुलसीदास सगुण भक्ति शाखा के हैं या निर्गुण भक्ति शाखा के हैं, तो आप कहोगे कि सगुण भक्ति शाखा के हैं। इससे ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि तुलसीदास राम भक्ति शाखा के हैं या कृष्ण भक्ति शाखा के, तो आप ये भी बता सकते हैं कि राम भक्ति शाखा के हैं। देखो तुलसीदास को ये कहा जाता है कि ये जो है ये क्या है, भक्ति रस के जनक हैं। ठीक है, क्या है, भक्ति रस के जनक के रूप में अगर आपसे पूछा जाए भक्ति रस के जनक के रूप में कौन है, तो भक्ति रस के जनक के रूप में तुलसीदास को माना जाता है। तुलसीदास से क्वेश्चन ये बन सकता है कि तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म हुआ था सर आगरा में। ठीक है, कहाँ पर हुआ था, आगरा में। देखो जितने भी बच्चे देख रहे हैं <coughs> तो इसमें बड़े आराम से आप उसको देखते रहो। जहाँ कोई डाउट आ रहा है सुबह के नौ बजे से बारह बजे तक आप मुझ पर कॉल करके, मैसेज करके, टेलीग्राम करके बड़े आराम से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक है, बट जितना मैं पढ़ा रहा हूँ सारा का सारा ये यूपी पुलिस के और जितने भी वनडे कंपटीशन हैं उनके लिहाज से बड़ा इंपॉर्टेंट है। सब जितने भी क्लास लोगे सभी के सब अपना नाम ज़रूर मेंशन करोगे, क्योंकि मुझे पता चल जाएगा मेरी रेगुलर क्लास कौन ले रहा है। ऑफलाइन वाले जो जितने बच्चे हैं उनको तो लिखना मैंडेटरी है। ठीक है, तो समझ में आया इनका जन्म कहाँ हुआ था, आगरा में। एक क्वेश्चन और बन सकता है कि इनके गुरुजी कौन थे, तो इनके गुरु जो थे, गुरु का नाम था इनके हरिदास। ठीक है, हरिदास, एक वो था ना हित हरिवंश, उस वाले वंश के जन, जनक हैं हरिदास, इनके गुरु हैं। अगर ये पूछा जाए कि कंटेम्प्रेरी किसके हैं, ये समकालीन किसके हैं, तो समकालीन पूछा जा सकता है। तो समकालीन कई बार पूछा है, तो ये akbar के समकालीन थे।
किसके समकालीन थे? akbar के समकालीन थे। क्लियर है, akbar के समकालीन थे। इनकी अगर पूछा जाए कि मुख्य भाषा क्या रही है, ये भी पूछ सकता है कि इनकी मुख्य भाषा क्या है, तो इनकी मुख्य भाषा जो रही है वो रही है ब्रज भाषा। ठीक है, मुख्य भाषा जो रही है वो क्या रही है? ब्रज भाषा जो है रही है। इनकी बहुत सारी रचनाएं हैं, ठीक है, बहुत सारी रचनाएं हैं। उन रचनाओं के बारे में थोड़ा सा हम क्या करते हैं, जिक्र करते हैं कि इनकी रचनाएं कौन-कौन सी हैं। ठीक है, रचनाओं के बारे में जिक्र करते हैं इनके। देखो जी, रचना कौन-कौन सी है इनकी। एक तो आपसे पूछा जाएगा दोहावली, दोहावली किसकी रचना है, तो आप बताना कि दोहावली तुलसीदास की रचना है। ऐसे ही आपसे पूछा जा सकता है कि कवितावली, ठीक है, कवितावली किसकी रचना है, तो कवितावली भी इन्हीं की रचना है। एक आती है जिसका नाम क्या है, कृष्णावली, ठीक है, कृष्णावली, तो कृष्णावली भी इनकी रचना है। और एक आती है जिसका नाम क्या है, गीतावली, गीतावली भी इन्हीं की क्या है, रचना है। क्लियर है, ठीक। इसके अलावा एक और है जैसे पार्वती मंगल, पार्वती मंगल, पार्वती मंगल भी पूछी हुई है। ऐसे ही आपसे पूछी हुई है जैसे जानकी मंगल, ठीक है, जानकी मंगल किसकी रचना है, जानकी मंगल भी इन्हीं की रचना है। विनय पत्रिका भी पूछी हुई है कि विनय पत्रिका किसकी है, तो विनय पत्रिका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पचासों बार ये आ गई है विनय पत्रिका, तो विनय पत्रिका को भी ध्यान रखेंगे विनय पत्रिका से, ठीक है। दोहावली और कवितावली का तो यही नहीं पता कि आई कितनी बार है, इतनी बार आ गई, हर तीसरे एग्जाम में दोहावली कवितावली पूछी जाती है, ठीक। एक वैरागी संदीपनी है, ये कई बार पूछा जा सकता है किसके बारे में, वैरागी संदीपनी से, वैरागी संदीपनी से क्वेश्चन बन सकता है, उसको देखना जरा। वैरागी संदीपनी की अगर बात करेंगे तो वैरागी संदीपनी क्या है, इनका सबसे बड़ा ग्रंथ है, इनका क्या है, इनके द्वारा लिखा हुआ सबसे बड़ा ग्रंथ जो है वो क्या है, वैरागी संदीपनी है। और वैरागी संदीपनी की वजह से इनको कई बार ये भी पूछा जाता है कि अखिल ज्ञान का सार किसको कहा जाता है, तो ये वाली बात भी ध्यान रखना कि इस रचना के कारण इनको अखिल ज्ञान का, अखिल ज्ञान का सार, अखिल ज्ञान का सार जो है इन्हीं को कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है इनको, अखिल ज्ञान का सार कहा जाता है। तो ये, ये बताओ, ये वाली जितनी मैंने चीज़ बताई क्लियर हुई?
ठीक है, समझ में आ रही है, आवाज़ साफ होगी आज। ठीक है, रात के ग्यारह बज रहे हैं, शोर शराबा जिससे बिल्कुल भी ना हो, इस वजह से मैं रात के ग्यारह बजे जो है वीडियो को बना रहा हूँ। अब धीरे धीरे ऐसा हो जाएगा यार, थोड़े समय में सारी चीज़ों को मैनेज कर लेंगे, कोशिश कर रहे हैं, तो अभी थोड़ा सा कॉर्पोरेट करो। कुछ राइटर हैं उनकी आ, जो कह सकते हैं कि आ, उन्होंने जो अच्छा कुछ लिखा है, उनकी कविताएं, उनकी रचनाएं, उनके बारे में पढ़ेंगे और फिर कृष्ण भक्ति शाखा के को पढ़ेंगे, सारे के सारे पढ़ते चले जाएंगे। ठीक है, थोड़ा सा लंबा लेक्चर होने वाला है ये, पर सारा का सारा तुम्हें पढ़ना है और कल आके कॉपी चेक करवानी है, ये भी ध्यान रखना अपना। ठीक, चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट में क्या है, नेक्स्ट आपका है कि ईश्वरदास। ईश्वरदास से क्वेश्चन बनेगा कि ईश्वरदास कौन सी शाखा के कवि हैं, तो ईश्वरदास जो है राम भक्ति शाखा के कवि हैं। इनकी रचना है अंगद पैज। ठीक है, अंगद पैज इनकी क्या है, रचना है। इसके अलावा भरत मिलाप एक इनकी क्या है, ये भी रचना है। भरत मिलाप जो है वो भी इनकी क्या है, रचना है। एक व्यक्ति और आएंगे जिनका नाम क्या है, नाभादास। ठीक है, क्या नाम है, नाभादास। नाभादास की जो रचना है उनका नाम क्या है, भक्तमाल। ठीक है, क्या नाम है, भक्तमाल। और एक है आपकी अष्टायाम। ठीक है, क्या है, अष्टायाम, ये इनकी रचना है। क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है, अष्टायाम किसकी रचना है, अष्टायाम किसकी रचना नहीं है। भक्तमाल अष्टायाम जो है दो रचनाएं दे के वो पूछ लेगा कि दोनों रचनाएं किस व्यक्ति की हैं। और कई बार ये पूछ सकता है कि भक्तमाल अष्टायाम रचना जो है कौन से काल में लिखी गई है। कैसे ही क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, टेस्ट में संडे के दिन टेस्ट होगा और उस टेस्ट में देखते हैं कि आपके कितने नंबर आ पाते हैं। ठीक है, रामानंद की बात करेंगे, एक क्वेश्चन आता है रामानंद से, बहुत बड़े राइटर हुए हैं, इनके शिष्य भी बहुत ज़्यादा फेमस है। रामानंद से क्वेश्चन बनेगा तो रामानंद की है रामारती। ठीक है, रामारती, देखो लिखा कैसे है ये भी ध्यान रखना, रामारती है। राम रक्षा स्त्रोत है, राम रक्षा, राम रक्षा स्त्रोत भी इनकी क्या है, रचना है। इसके अलावा राम तारक मंत्र, राम तारक मंत्र भी इनकी क्या है, रचना है। राम तारक मंत्र भी इनकी क्या है, रचना है। एक और है बहुत फेमस, जहांगिरी जस चंद्रिका। ठीक है, ये भी ध्यान रखना कि जहांगिरी, जहांगिरी जस चंद्रिका, जहांगीरी जस चंद्रिका किसकी रचना है? तो जहांगीरी जस चंद्रिका रामानंद की क्या है? रचना है। ठीक है, अब रामानंद की जो जो रामचंद्रिका है, इस रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर भी कहा जाता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखना कि रामानंद की एक रचना है रामचंद्रिका। ठीक है, क्या नाम है? रामचंद्रिका। और इस रामचंद्रिका को एक निक नेम दिया जाता है, इसको कहा जाता है छंदों का अजायब घर। क्या कहा जाता है? छंदों का अजायब घर कहा जाता है इसको। ठीक है, अजायब घर। तुम्हारे लिए क्वेश्चन है, आप बताओ अजायब घर किसे कहते हैं। ठीक है, आ, कमेंट करो अजायब घर किसको कहा जाएगा। ठीक है, और आचार्य शुक्ल ने जहांगीरी को कठिन काव्य का प्रेत कहा है, ये भी ध्यान रखना कि एक आचार्य जो हैं शुक्ल हैं, आचार्य शुक्ल के द्वारा, आचार्य शुक्ल के द्वारा किसको? जहांगीरी जस चंद्रिका को, जहांगीरी जस चंद्रिका को, जहांगीरी जस चंद्रिका को क्या कहा गया है? जहांगीरी जस चंद्रिका को काव्य का प्रेत कहा गया है। क्या कहा गया है? काव्य का क्या है ये? काव्य का प्रेत कहा गया है। ठीक है, काव्य का प्रेत कहा गया है। तो इतना क्लियर हो गया होगा रामानंद की रचनाएं कौन कौन सी हैं। रामारती है, राम रक्षा स्त्रोत है, राम तारक मंत्र है, जहांगीरी जसचंद्रिका है और रामचंद्रिका है। ठीक है, और छंदों का अजायब घर किसको कहा जाता है? तो रामचंद्रिका को क्या कहा जाता है? छंदों का अजायब घर कहा जाता है। ठीक, इसके अलावा एक व्यक्ति और है नरहरिदास, नरहरिदास। ठीक, कौन है? नरहरिदास। नरहरिदास ने लिखी है एक रामायण जिसका नाम क्या है? पौरुष रामायण। ठीक है, कौन सी? पौरुष रामायण, पौरुष रामायण। कई बार आया हुआ क्वेश्चन है कि पौरुष रामायण किसके द्वारा लिखी हुई है, तो ये नरहरिदास ने लिखी है। और एक व्यक्ति और हैं जिनका नाम है स्वामी अग्रदास। ठीक है, ये भी ध्यान रखना, कौन है? स्वामी अग्रदास। स्वामी अग्रदास। स्वामी अग्रदास ने क्या रचा है? स्वामी अग्रदास ने ध्यान मंजरी, ठीक है, क्या? ध्यान मंजरी, ध्यान मंजरी, हितोपदेश, हितोपदेश, ठीक, ध्यान मंजरी हितोपदेश। एक है उपाध्याय, इनकी रचना उपाध्याय। उपाध्याय के अलावा एक है बबनी, ये कई बार आई हुई है बबनी, ठीक है, बबनी, ठीक। और एक मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि स्वामी अग्रदास को कहा जाता है रसिक संप्रदाय का, ये भी ध्यान रखना कि इनको रसिक संप्रदाय का, रसिक संप्रदाय का क्या कहा जाता है? रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक कहा जाता है।
ठीक है, रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक कहा जाता है। क्लियर है? तो स्वामी अग्रदास की रचना लिख ली, हरिदास की लिख ली, आचार्य शुक्ल की, रामचंद्रिका, ठीक है, किसकी रचना है, रामानंद, ना, नाभादास, ईश्वरदास, सब पढ़ लिए। ये राम भक्ति शाखा के क्या हैं, कवि हैं। अब पढ़ेंगे हम कृष्ण भक्ति शाखा के कवि। कौन से पढ़ेंगे? कृष्ण भक्ति शाखा के कवि। ठीक है, कौन पढ़ेंगे? कृष्ण कृष्ण भक्ति शाखा के कवि। ठीक है, कृष्ण भक्ति शाखा के कवि। ठीक है, कृष्ण भक्ति शाखा के कवि। कृष्ण भक्ति शाखा के कवि कौन कौन है? देखो, बहुत फेमस व्यक्ति है जिसका नाम क्या है, सूरदास। किसके बारे में पढ़ेंगे अभी? सूरदास के बारे में। ठीक, सूरदास किसको पढ़े? सूरदास। सूरदास से क्वेश्चन ये आ सकता है इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो सूरदास का जन्म भी आगरा में हुआ था। इनके गांव का नाम है रुकनता। रुकनता इनके गांव का नाम है और इनका जन्म भी कहाँ हुआ है? आगरा में हुआ है। गुरु अगर पूछा जाए इनके गुरु कौन है, तो गुरु से भी कई बार क्वेश्चन है आया है इनका, तो गुरु है इनके वल्लभाचार्य। ठीक है, गुरु कौन है इनके? गुरु इनके वल्लभाचार्य हैं। ठीक है, और कई बार ये भी पूछा जा सकता है कि इनको क्या-क्या नाम दिए जाते हैं, तो उसके बारे में पूछा जा सकता है। तो इसमें एक क्वेश्चन ये भी इम्पोर्टेंट है कि इनको वात्सल्य रस जो होता है, वात्सल्य रस का इनको क्या कहा जाता है? जनक कहा जाता है। वात्सल्य रस का क्या कहा जाता है? इनको जनक कहा जाता है। इनको महाकवि की उपाधि दी हुई है। ठीक है, किसकी? इनको महाकवि की उपाधि दी हुई है। ठीक है, किसकी? महाकवि की उपाधि दी हुई है। इनको अष्टछाप, जो अष्टछाप के जो कवि है ना, उनको अष्टछाप के, अष्टछाप के आ, कवियों का, अष्टछाप के कवियों का क्या कहा जाता है? अष्टछाप के कवियों का इनको जहाज कहा जाता है। अष्टछाप के कवियों का जहाज या अष्टछाप का जहाज। ठीक है, कई बार अष्टछाप का जहाज किसको कहा जाता है, तब भी आंसर आएगा सूरदास। ठीक है, कई बार ये भी कहा जाएगा कि हिंदी साहित्य का सूरज, हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य का सूरज किसको कहा जाएगा? तो हिंदी साहित्य का सूरज भी अगर आपसे पूछा जाए तो ये किसको कहा जाता है? सूरदास को कहा जाता है। हिंदी साहित्य का सूरज किसको कहा जाता है? तो हिंदी साहित्य का सूरज सूरदास को कहा जाता है। इनकी जो रचनाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं? अगर इनकी रचना की बात करें तो रचना है इनकी, एक है आपकी जैसे सूर सागर, ठीक है, कौन सी है? सूर सागर। सूर सागर के अलावा है सूर सरावली, सूर सरावली, ठीक है। सूर सरावली के अलावा एक है साहित्य लहरी, साहित्य, साहित्य लहरी, ठीक है, साहित्य लहरी। और एक है आपकी सूर पचीसी, सूर पचीसी। ये इनकी क्या है? ये इनकी प्रमुख प्रमुख रचना है, ठीक है, ठीक, क्लियर है। तो ये सूरदास के बारे में मैंने मोटा मोटा आपको बता दिया। अगला आपसे पूछा जा सकता है, एक और बहुत फेमस राइटर हैं मीराबाई, ठीक है, कौन है? मीराबाई। मीराबाई की अगर बात करें तो मीराबाई से क्या है, मीराबाई का जन्म अगर आपसे पूछा जाए जन्म कहाँ हुआ था इनका, तो इनका जन्म हुआ था जोधपुर में। कहाँ हुआ था इनका जन्म? जन्म हुआ था इनका जोधपुर में। गुरु अगर पूछे जाए गुरु कौन है, तो गुरु हैं इनके raidas. कौन है इनके गुरु? raidas, ठीक है। पति अगर आपसे पूछा जाए कौन है इनके पति, तो पति का नाम है इनके भोजराज, भोजराज। और इनके ससुर का नाम अगर आपसे पूछा जाए कौन है, चलो इतना हिंट मैं दे रहा हूँ, राणा कहते थे उनको। आगे का नाम तुम बताओ कमेंट में कि इनके ससुर का नाम क्या है, ठीक। इनकी रचना की अगर बात करेंगे, इनकी रचना कौन-कौन सी हैं, तो इनकी प्रमुख रचना है आपकी, जैसे एक है नरसी जी का मायरा, ठीक है, नरसी जी का, नरसी जी का मायरा इनकी जो है वो क्या है, एक रचना है। इसके अलावा एक है गीत गोविंद का टीका, गीत गोविंद का, गीत गोविंद का टीका इनकी क्या है, रचना है। एक है राग गोविंद, ठीक है, कौन सी है? राग गोविंद। और एक है राग सोरठा, ठीक है, कौन सी है? राग सोरठा। ये इनकी क्या है, प्रमुख प्रमुख इनकी रचना है, ठीक है। अगले राइटर की तरफ बढ़ते हैं। अगला राइटर कौन है, तो ये है रसखान, ठीक है, कौन है? रसखान। बहुत इंपॉर्टेंट है, रसखान से भी कई बार क्वेश्चन बने हैं, तो रसखान भी ज़रूरी पढ़ना। रसखान की अगर बात करें तो इनकी प्रमुख रचना कौन-कौन सी हैं? प्रेम वाटिका, ठीक है, प्रेम वाटिका। सुजान इनकी एक बहुत फेमस रचना है, सुजान। सुजान के अलावा है एक है दान लीला, दान लीला इनकी जो है वो क्या है, फेमस रचना है दान लीला, ठीक है। एक व्यक्ति है जिसका नाम क्या है, नरोत्तम दास, ठीक है, कौन है? नरोत्तम दास।
नरोत्तम दास में अगर पूछा जाए इनकी रचना कौन सी है, तो इनकी रचना है, बहुत फेमस है ये भी, सुदामा चरित। सुदामा चरित आज की डेट में जो सुदामा का जो कैरेक्टर लोग समझते हैं वो मोस्टली जो बनाया है वो किसके द्वारा बनाया गया है? नरोत्तम दास के द्वारा लोगों के जहन में बनाया गया है। एक व्यक्ति और हैं जिनका नाम क्या है? रहीम दास। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सोन, पानी गए न उबरे मोती मानुष सोन। पढ़ा है, इसमें बताओ कौन सा अलंकार है। ठीक, तो ऐसे ही इसमें आपसे रहीम के बारे में पूछा जा सकता है। तो रहीम का पहला तो क्वेश्चन ये है, ये पूछा जाएगा कि इनका जन्म कहाँ हुआ था। तो ये लाहौरी थे, इनका जन्म जो है कहाँ हुआ था? पाकिस्तान के लाहौर में इनका क्या हुआ था? जन्म हुआ था। ठीक है, मृत्यु भी कई बार पूछी है, तो मृत्यु इनकी हुई है कहाँ पर? आगरा में। ठीक है, मृत्यु कहाँ हुई है इनकी? आगरा में हुई है। दरबारी कवि अगर पूछें किसके हैं, ठीक है, तो ये कई बार पूछा हुआ है कि ये दरबारी कवि किसके थे। तो ये अगर पूछा जाए कि दरबारी कवि किसके हैं, तो दरबारी कवि थे ये akbar के। किसके? akbar के दरबारी कवि थे। और इसके रहीम के पिता का नाम, रहीम का जो पिता था, रहीम का पिता कौन था? रहीम का पिता था बैरम खां। अब बैरम खां से तुम्हें क्वेश्चन ध्यान आ ही गया होगा कि बैरम खान कौन है। akbar का जो संरक्षक था, जो शुरू में akbar को जितने भी युद्ध जिताए हैं वो बैरम खां द्वारा ही तो जिताए गए थे। अब बैरम खां क्या था कि एक बार हज की यात्रा पर जा रहा था और वहाँ पर जो है गुजरात में इसकी हत्या हो गई। उसके बाद क्या हुआ कि बैरम खां की पत्नी के साथ akbar ने निकाह कर लिया और रहीम को अपना मुंह बोला पुत्र घोषित कर दिया। और साथ ही साथ में क्या हुआ, रहीम को अपने नौ रत्नों में क्या दी थी, जगह भी दी थी। ठीक है, तो ये रहीम है। ठीक है, समझ गए, रहीम दास। ठीक, इसका अब वो सुना यार उसने, आपने वो सुना है अब्दुल रहीम खाने खाना, अब्दुल रहीम खाने खाना वही है। ठीक है, अब्दुल रहीम खाने खाना जो है वही रहीम दास है। क्लियर हो रहा है, अब समझ में आ गई सारी बात। ऐसा है आपका एक व्यक्ति और है जिसका नाम क्या है, कुंभन दास। कौन है? कुंभन दास। कुंभन दास की अगर बात करें तो कुंभन दास की रचना है, उसका नाम है फुटकल पद। फुटकल पद, ठीक है, इनकी रचना का नाम क्या है? फुटकल पद इनकी क्या है, रचना है। इसके बाद एक व्यक्ति और है जिसका नाम क्या है, चतुर्भुज दास।
चतुर्भुज दास। यहाँ तक अगर आप पढ़ लिए हैं, बोर मत हो, एक एक चीज़ को नोट करते रहो। नोट करोगे तभी चीज़ें याद हो पाएंगी, वीडियो देखने से कुछ नहीं होने वाला। नोट करोगे, याद करना पड़ेगा, तभी कुछ हो सकता है, नहीं तो ऐसी हवा हवाई काम करोगे तो कुछ नहीं होने वाला। ठीक है, समझ रहे हैं? तो इनकी रचना का नाम क्या है? इनकी रचना का नाम है भक्ति प्रताप। क्या नाम है? भक्ति प्रताप इनकी रचना है। एक और है हिताजू का मंगल, हिताजू का, हिताजू का, हिताजू का मंगल। देखो इतनी बढ़िया ये एक रचना है, हो सकता है टेस्ट में यही वाली रचना आ जाए, हो सकता है पेपर में यही वाली रचना आ जाए, तो ध्यान रखना। हिताजू का मंगल रचना किसकी है? चतुर्भुज दास की। तो अभी आपने पढ़े हैं सगुण भक्ति शाखा के। अब हम जो पढ़ने वाले हैं, अब हम पढ़ने वाले हैं कौन सी भक्ति शाखा? निर्गुण भक्ति शाखा। ठीक है, निर्गुण भक्ति शाखा। और निर्गुण भक्ति शाखा में भी हम जो हैं दो चीज़ों को पढ़ेंगे। तो इसमें निर्गुण जो भक्ति शाखा है उसमें आस्तिकवादी जो हैं उनको पढ़ने वाले हैं। ठीक है, किनको पढ़ने वाले हैं निर्गुण भक्ति शाखा में? जो आपके कौन से हैं? आस्तिकवादी। ठीक है, कौन है? आस्तिकवादी जो हैं, आस्तिकवादियों को हम क्या करेंगे? पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें अगर आप निर्गुण भक्ति शाखा की बात करें, इसमें की क्वालिटी क्या है निर्गुण भक्ति में? देखो निर्गुण भक्ति में क्या है, इसमें जो रस है ना, शांत रस और श्रृंगार रस है। श्रृंगार के साथ साथ क्या है? शांत रस है। इन दो रसों की क्या है? प्रधानता है। ये वाली चीज़ आप जो है क्या कर लेना, नोट कर लेना कि इसमें कौन सा रस है, शांत, और शांत के साथ साथ और कौन सी? श्रृंगार रस। शांत और श्रृंगार रस, शांत और श्रृंगार रस की क्या है? प्रधानता है। ठीक है, शांत और श्रृंगार रस की क्या है? प्रधानता है। ठीक है, अब शांत और श्रृंगार रस के सबसे क्रांतिकारी अगर कोई कवि हैं तो वो कौन है? कबीर दास। ठीक है, कौन है? कबीर दास। और कबीर दास तो भाई ऐसा कोई पंडा पुजारी मुल्ला कोई नहीं बचा जिसके बारे में इन्होंने तर्क ना दिया हो और उसको लपेटा ना हो। ठीक है, कबीर दास से बच के रहना पड़ेगा भाई। तो कबीर दास को देखते हैं। देखो कबीर दास का जो जन्म हुआ था, तो इनका जन्म हुआ था, ये पूछा जा सकता है तेरह सौ अट्ठानवे में, और कहाँ पर हुआ था? मगहर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? सॉरी, काशी में। इनका जो जन्म हुआ था काशी में हुआ था। मगहर में तो मृत्यु हुई थी, काशी में इनका क्या हुआ था? जन्म। और मृत्यु की अगर बात करें, मृत्यु तो पंद्रह सौ अट्ठारह में। कब? पंद्रह सौ अट्ठारह में क्या हुई थी? इनकी मृत्यु हुई थी। कहाँ पर हुई थी? तो मृत्यु हुई थी इनकी मगहर में। ठीक है, क्लियर हो रही बात। गुरु अगर पूछा जाए तो गुरु कौन है? देखो ये खुद कौन सी भक्ति शाखा के हैं? निर्गुण भक्ति शाखा के। गुरु हैं इनके राम भक्ति शाखा के, गुरु हैं इनके रामानंद। ठीक है, गुरु कौन है इनके? रामानंद है। ठीक है, इसके अलावा इनकी कई बार पूछा जा सकता है इनकी भाषा क्या है, तो भाषा इनकी जो है वो कौन सी है? सधुक्कड़ी इनकी क्या है? भाषा है। कौन सी भाषा है? सधुक्कड़ी इनकी जो है वो क्या है? भाषा है। या इसी को क्या कहा जाएगा? इसी को कहा जाएगा पंचमेल खिचड़ी। ठीक है, क्या कहा जाएगा? पंचमेल खिचड़ी जो है इनकी भाषा है। भैया ये बताओ यहाँ तक की बात क्लियर है या नहीं? निर्गुण संप्रदाय के संपादक अगर आपसे पूछा जाए, निर्गुण, निर्गुण संप्रदाय के, निर्गुण संप्रदाय के संपादक के बारे में अगर पूछा जाए, निर्गुण संप्रदाय के संपादक कौन है, तो संपादक अगर इनसे पूछा जाए तो कौन है, तो आंसर आ जाएगा सर कबीर दास जो है वो क्या है? कबीर दास निर्गुण संप्रदाय के संपादक हैं। ठीक है, इनकी अगर पूछा जाए प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं, तो तीनों का संकलन जो है इनका एक शिष्य था जिसका नाम था धर्मदास। इनका शिष्य था एक धर्मदास, ठीक है, वो इनकी रचनाओं को क्या करता था? लिखता था। ये बात ध्यान रखेंगे। तो इसमें से आप देख सकते हैं एक है साकी, ठीक है, एक है सबद और एक है आपकी क्या? रमैनी। साखी, सबद, रमैनी की रचना धर्मदास ने की है और इसको बोला किसने था? कबीर दास ने बोला था। ठीक है, क्लियर है। ज्ञान सागर, अनुराग सागर और उग्र गीता, ये और है इनकी रचना। ज्ञान सागर, ठीक है, कौन सी? ज्ञान सागर और अनुराग सागर, ठीक है, कौन सी है? अनुराग सागर। और अनुराग सागर के अलावा उग्र गीता, उग्र गीता, ये इनकी क्या है? प्रमुख रचना है। ठीक है, क्लियर है। अगले व्यक्ति के बारे में पढ़ते हैं जिसका नाम क्या है? संत रविदास या संत raidas जिसको कहा जाता है। ठीक है, संत रविदास या संत raidas के बारे में कहा जाता है कि आ, जात न पूछो, पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान। ठीक है, पूरी पूरी याद है तुम्हें किसकी है? जात न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान। और कुछ ऐसे था, तलवार मोल न कीजिए पता नहीं मुझे ध्यान नहीं आ रहा यार वो क्या था, तलवार और मयान को लेकर था, कोई शब्द आगे पीछे हो रहा है, ठीक है। raidas के बारे में चलो वो करते हैं बात। रविदास के बारे में कहा जाए तो गुरु रविदास के द्वारा जो इनके आ, मतलब स्पीचमैन थे, उन स्पीचमैन को गुरु ग्रंथ साहिब में भी लिखा गया है, ठीक है। इनकी भाषा पे बात कर सकते हैं तो भाषा इनकी जो रही है वो रही है ब्रज भाषा। कौन सी भाषा रही है? ब्रज भाषा रही है। और अवधी भाषा रही है। कौन सी भाषा रही है? ब्रज भाषा और अवधी भाषा इनकी रही है, ठीक है। इनकी जो रचना है वो कौन सी है? वाणी और संत वाणी। वाणी और संत वाणी, ठीक है। वाणी और संत वाणी इनकी क्या है? प्रमुख रचना है, ठीक है। और ये बात आप ध्यान रख सकते हैं कि गुरु ग्रंथ, गुरु ग्रंथ साहिब में, गुरु ग्रंथ साहिब में, गुरु ग्रंथ साहिब में संत raidas के, संत raidas के 40 पद हैं। वैसे तो ये ना गुरु ग्रंथ साहिब ऐसे लिखा हुआ है कि जो किसी भी व्यक्ति ने जो टॉप मोस्ट अच्छी चीज़ें बोली हैं वो सारी की सारी कहाँ रखी हुई हैं? वो सारी की सारी आपकी गुरु ग्रंथ साहिब में रखी हुई हैं, ठीक है। एक हैं सुंदरदास। सुंदरदास की अगर बात करेंगे तो सुंदरदास से क्या क्वेश्चन बन सकता है? ये जो हैं श्रृंगार रस के, श्रृंगार रस के जो हैं क्या हैं? विरोधी हैं। क्या हैं? श्रृंगार रस के विरोधी। देखो नाम खुद का श्रृंगार सुंदर है पर खुद क्या है? श्रृंगार रस के विरोधी हैं, ठीक है। और इनके गुरु से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि इनके गुरु कौन थे। तो इनके गुरु अगर आपसे पूछा जाए तो बहुत फेमस व्यक्ति हैं दादू दयाल जो हैं, दादू दयाल इनके क्या हैं? गुरु हैं, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे कम शिक्षित कौन है, जितने भी अभी आपने गुरु पढ़े हैं आगे पढ़ोगे तो जितने भी सबसे कम शिक्षित हैं वो कौन है? दादू दयाल हैं, ठीक है। एक और व्यक्ति हैं मलूक दास, ठीक है, कौन है? मलूक दास। मलूक दास से भी क्वेश्चन बन सकता है कि मलूक दास के गुरु कौन थे, तो मलूक दास के गुरु भी दादू दयाल ही हैं, ठीक है। और इनकी रचना कौन कौन सी है, तो इनकी रचना है रत्न खान। इनकी रचना कौन सी है? रत्न खान और ज्ञान बोध, ठीक है। ज्ञान बोध और रत्न खान जो है इनकी क्या है? रचना है। एक व्यक्ति और आएंगे जिनका नाम क्या होगा? जिनका नाम होगा जाम्भोजी।
ठीक है, क्या नाम होगा? जाम्भोजी। जाम्भोजी की अगर बात करेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। ठीक है, कौन से? विश्नोई संप्रदाय। ये वही वाला विश्नोई संप्रदाय है जिसने सलमान खान को जेल भिजवा दिया था। विश्नोई संप्रदाय के क्या हैं? प्रवर्तक माने जाते हैं। ठीक है, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक। ये शाकाहार पे और पेड़ पौधों में, खासकर खेजड़ी के वृक्ष के लिए राजस्थान में बहुत ज़्यादा फेमस हैं। तो ध्यान रखना, विश्नोई संप्रदाय सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? राजस्थान में। विश्नोई संप्रदाय के क्या है? प्रवर्तक हैं। ठीक, और इनकी रचना है हरेडवाणी और अगबाधु। हरेडवाणी, हरेडवाणी और अगबाधु। ठीक है, हरेडवाणी और अगबाधु जो है इनकी क्या है? रचना है। हरेडवाणी और अगबाधु जो है इनकी क्या है? रचना है। क्लियर है इतनी बात? इसके बाद और नए जो हैं अब आप पढ़ोगे कौन से? सूफी काव्य धारा के कवि। ठीक है, प्रेमा से या सूफी काव्य धारा के कवि। क्लियर है? चलो देखते हैं। प्रेमा श्री या सूफी काव्य धारा के कवि। ठीक है, प्रेमाश्रयी या सूफी काव्य धारा के कवि। नंबर एक बहुत फेमस व्यक्ति हैं मलिक मोहम्मद जायसी। क्या नाम है? मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी के बारे में देखेंगे तो इनकी रचना कौन-कौन सी है, बहुत फेमस व्यक्ति है भाई, कल भी पहली वाली क्लास में मैंने बताया था थोड़ा सा। इनकी रचना है पद्मावत, आखिरी कलाम और अखरावट। ठीक है, और अगर आपसे पूछा जाए मलिक मोहम्मद जायसी किसके दरबारी कवि थे, तो आप बता देना कि ये शेर शाह सूरी, शेर शाह सूरी के क्या थे? दरबारी पोएट थे, दरबारी कवि थे। ठीक है, शेर शाह सूरी के दरबारी कवि थे। शेर शाह के बारे में कहा जाता है बहुत ज़्यादा, मतलब आप कह सकते हैं ज्ञान वाला व्यक्ति बना है। अगर थोड़ा लंबे समय तक ही राजा रह जाता तो बहुत सारे सुधार कर जाता। आज की डेट में भी जो डीएम वगैरह का जो पद है और जो कर वाली जो सिस्टम है वो शेर शाह सूरी के द्वारा चलाया हुआ है। ठीक, चलो अब एक क्वेश्चन ये बनता है कि जो सूफी काव्य धारा है, ये सूफी काव्य धारा में जो रस है वो कौन सा है? तो ये ध्यान रखना कि सूफी काव्य धारा में, सूफी जो काव्य धारा है, सूफी काव्य धारा में, सूफी काव्य धारा में क्या है? सूफी काव्य धारा में वियोग रस की प्रधानता है। किसकी? वियोग रस की, वियोग रस की क्या है? वियोग रस की प्रधानता है। ठीक है, वियोग रस की क्या है? प्रधानता है। इसमें आ, मसनवी शैली का प्रयोग हुआ है, ये ध्यान रखना। किसका? मसनवी, मसनवी शैली, मसनवी शैली का क्या हुआ है? मसनवी शैली का क्या हुआ है? प्रयोग हुआ है। क्लियर है इतना? मसनवी शैली का फेमस फेमस जो राइटर हैं वो और देख लो। एक व्यक्ति हैं जिसका नाम क्या है? आशा दूत। आशा दूत जो है उनकी रचना है हर्षावली, राजस्थानी भाषा में। मुल्ला दाऊद, याद होगा मुल्ला दाऊद, चदायन, चदायन अवधी भाषा। ईश्वरदास, ईश्वरदास सत्यवती की कथा, इनकी रचना कौन सी है? सत्यवती की कथा। सत्यवती की कथा अवधी भाषा। कौन सी भाषा? अवधी भाषा। एक है आपका कुतुबुन, कुतुबुन मृगावती, इनकी रचना का नाम क्या है? मृगावती। ठीक है, 1503 में। भाषा अवधी, भाषा इनकी भी क्या है? अवधी। ठीक, और आचार्य शुक्ल कई बार जो है कुतुबुन को क्या मानते हैं? सूफी भाषा का पहला कवि मानते हैं। ये एक डिबेटेबल क्वेश्चन है, उस पर आप नहीं जाओगे तो ज़्यादा बेहतर है। एक व्यक्ति है मझन, मझन की अगर रचना की बात करें तो मझन की है मधुमालती। इसकी रचना का नाम क्या है? मधुमालती। नंददास, नंददास की अगर बात करेंगे तो रूप मंजरी, रचना कौन सी है इनकी? रूप मंजरी। ठीक, उस्मान, उस्मान तो उस्मान की है चित्रावली, चित्रावली। एक व्यक्ति और है जिनका नाम है नूर मोहम्मद, रचना देखो इनकी क्या है, इंद्रावती। एक व्यक्ति और है शेख नबी, और इनकी रचना का नाम भी क्या है, ज्ञान दीपक। ठीक है, ज्ञान दीपक। उस्मान की मैंने बताई थी चित्रावली। ठीक है, सूफी मत में एकमात्र कवित्री हुई है, नोट करके लिख लो, एकमात्र कवित्री कौन है, राबिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये वाला कि सूफी मत में एकमात्र कवित्री कौन है, तो आंसर आ जाएगा राबिया। यहां तक आपने अगर इसको सारे को देखा है, ठीक है, तो मैं तुम्हें बता रहा हूं एक क्वेश्चन पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि यहां से फंस सकता है। तो भाई यहाँ तक देखने के बाद आपका सबसे पहले तो धन्यवाद, और अपना नाम जरूर लिख देना कि सर मैंने पूरी क्लास ली है, और मुझे नोट्स दिखा देना, टेस्ट में यहाँ से ही क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही है। ठीक, धन्यवाद।